bihar deled entrance exam 2000, जो भी स्टूडेंट बिहार से 2023 में डीएलएड करना चाहते हैं उन सभी स्टूडेंटों के लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि bihar deled entrance exam का न्यू पैटर्न जारी कर दिया गया, साथ में अब पुराना पैटर्न को बदलकर अब न्यू पैटर्न जारी किया गया। आज के इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को न्यू पैटर्न के बारे में फुल इन्फॉर्मेशन के साथ सभी डिटेल में आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग इस चैनल पर पहली बार देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिए, क्योंकि bihar deled exam के रिगार्डिंग कोई भी छोटी बड़ी अपडेट आता है तो सबसे पहले इस चैनल के द्वारा आप लोगों तक पहुंचा दिया जाता है। तो सबसे पहले आप लोगों को बताने वाला हूं कि bihar deled entrance exam 2023 के न्यू पैटर्न के बारे में। यहाँ पर देख लीजिए आप लोगों का सेशन जो है 2023 से 25 सेशन होने वाला है। उसके बाद आप लोगों को कोर्स की बात करें तो आप लोगों को ये 2 वर्ष का कोर्स होने वाला है। उसके बाद देख लीजिए यहाँ पर जो बदलाव किया गया है न्यू पैटर्न के बारे में, यहाँ पर आप लोगों को सभी चीज़ डिटेल में बताने वाला हूँ। आप लोग इस वीडियो को बिना स्किप करके देखिए, जिससे कि आप लोगों को सभी इन्फॉर्मेशन मिल सके। यहाँ पर देख लीजिए क्वालिफिकेशन की बात करें तो आप लोगों को बिहार बोर्ड से ट्वेल्थ पास होना चाहिए, जो कि आप लोगों को बता दूं कि पहले भी ट्वेल्थ पास होना चाहिए, लेकिन इस बार देख लीजिए अपीयरिंग वाले स्टूडेंट भी भर, जो स्टूडेंट 2023 में बिहार बोर्ड से ट्वेल्थ पास करेंगे वो भी स्टूडेंट इस बार फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। साथ में देख लीजिए किसी भी बोर्ड से ट्वेल्थ पास अगर आप लोगों को मान्यता प्राप्त है गवर्नमेंट से तो आप लोग भी फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। उसके बाद देख लीजिए नीचे में जाने के बाद यहाँ पर देख लीजिए कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी है जो कि आप लोगों को न्यू पैटर्न में जारी किया गया है। ट्वेल्थ में कम से कम आप लोगों को 50% मार्क होना चाहिए, साथ में वही आरक्षित सीट वाले को आप लोगों को कम से कम 45% मार्क इस बार लाना पड़ेगा। उसके बाद ही आप लोग इसमें फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। उसके बाद देख लीजिए मिनिमम एज की बात करें तो आप लोगों को 17 साल रखा गया पहले, जो कि आप लोगों को बता दूं कि 18 साल रखा गया था। उसके बाद देख लीजिए नंबर 4 में आप लोगों को एग्जामिनेशन जो है कंप्यूटर बेस्ड पहले भी था, इस बार भी होगा। उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए टाइमिंग की बात करें तो आप लोगों को टाइम जो है 2 घंटा 30 मिनट रहने वाला है। उसके बाद देख लीजिए यहाँ पर टोटल क्वेश्चन की बात करें तो आप लोगों को 120 क्वेश्चन पूछा जाएगा, जो कि पहले 150 क्वेश्चन पूछा जा रहा था, इस बार आप लोगों को 120 क्वेश्चन ही पूछा जाएगा। उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए टोटल टाइम की बात करें तो आप लोगों को 2 घंटा 30 मिनट में आप लोगों को 120 क्वेश्चन का जवाब देना है। वहीं देख लीजिए टोटल क्वेश्चन मार्क्स की बात करें तो आप लोगों को 120 मार्क्स रहने वाला है, यानी आप लोगों को बता दूँ कि एक क्वेश्चन पे एक मार्क्स इस बार से आप लोगों को लागू किया गया है। पहले आप लोगों को बता दूं कि एक क्वेश्चन पर 3 मार्क्स दिया जा रहा था। उसके बाद देख लीजिए नीचे में क्वेश्चन मार्क्स की बात करें तो यहाँ पर देख लीजिए एक मार्क्स यानी एक क्वेश्चन आप लोगों को होने वाला है। उसके बाद देख लीजिए यहाँ पर 9 नंबर में आप लोगों को निगेटिव मार्किंग हटा दिया गया है। पहले आप लोगों को बता दूं कि इससे पहले निगेटिव मार्किंग रखा गया था, जो कि आप लोगों को 3 क्वेश्चन होने पर एक मार्क काट लिया जा रहा था, लेकिन इस बार उसे अब हटा दिया गया। आप लोग चाहे तो कितना भी क्वेश्चन गलत कर सकते हैं, आप लोगों को जितना सही रहेगा उतना ही मार्क काउंट किया जाएगा और आप लोगों को निगेटिव मार्क नहीं किया जाएगा। उसके बाद देख लीजिए नीचे में प्रवेश परीक्षा में आप लोगों को मिनिमम जो है 35% मार्क लाना होगा और वहीं आरक्षित कोटे वाले को आप लोगों को बता दूं कि मिनिमम 30% मार्क लाना होगा, तभी आप लोग इस एंट्रेंस एग्जाम में एडमिशन के लिए क्वालिफिकेशन होंगे, जो कि पहले ये लागू नहीं हुआ था, अब इस बार से लागू कर दिया गया। अगर आप लोगों को एग्जाम में, एंट्रेंस एग्जाम में कम से कम सभी के लिए 35%, वहीं आरक्षित कोटा वाले को आप लोगों को 30 मार्क आएगा, उसके बाद ही आप लोगों को रिजल्ट जारी किया जाएगा और आप लोग इसमें एडमिशन लेने के योग्य होंगे। उसके बाद देख लीजिए नंबर 12 में आप लोगों को बता दूं कि इसमें एडमिशन चार्ज की बात करें तो आप लोगों को 2 साल का चार्ज आप लोगों को बाईस हज़ार लगेगा, जो कि पहले भी था और इस बार भी आप लोगों को बाईस हज़ार ही रुपया लगेगा। आप लोगों को एक साल का ग्यारह हज़ार और एक साल का ग्यारह हज़ार। आप लोगों को बता दूं कि पहले एक एक साल का ग्यारह हज़ार चार्ज लिया जाएगा और नेक्स्ट ईयर में आप लोगों को फिर से ग्यारह हज़ार चार्ज लिया, टोटल बाईस हज़ार रुपया चार्ज लिया। इससे पहले आप लोगों को बता दूं कि इसका ऑनलाइन आवेदन में चार्ज की बात करें तो जनरल और ओबीसी के लिए पहले, इससे पहले जो आप लोगों को चार्ज लिया जा रहा था नौ सौ साठ रुपया लिया जा रहा था लड़का एवं लड़की दोनों, वही एससी एवं एसटी लड़का एवं लड़की दोनों के लिए सात सौ पचास रुपया चार्ज लिया जा रहा था। उसके बाद आप लोगों को नीचे में देखिए, नीचे में जाने के बाद आप लोगों को इसका ऑफिशियल वेबसाइट की बात करें तो यहाँ पर देख लीजिए O F S S Bihar dot in के द्वारा आप लोगों को ऑनलाइन आवेदन होगा। अगर आप लोग ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो आप लोग टेलीग्राम ग्रुप में जाकर ज्वाइन हो सकते हैं, बिहार बोर्ड फास्ट न्यूज़ के नाम से मिल जाएगा, या आप लोग यहाँ पर WhatsApp Group भी आप लोग दोनों ज्वाइन कर सकते हैं सेम नाम के साथ। अगर आप लोगों को ये दोनों लिंक चाहिए तो इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को मिल जाए। उसके बाद आप लोगों को बता दूं कि इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पर देख लीजिए शिक्षा विभाग में कई बड़े बदलाव किया गया है, निगेटिव मार्किंग भी हटा गया है, तो आप लोग इसमें स्टेप बाय स्टेप पढ़ सकते हैं। ये मैं अपने टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दिया हूँ, या आप लोग चाहे तो यहाँ पर उसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगे तो आप लोग इस वीडियो को कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं। साथ में पहली बार चैनल पर देख रहे हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखिए एवं बेल आइकन को भी ऑन कर दीजिए, क्योंकि bihar deled entrance exam के रिगार्डिंग कोई भी छोटी बड़ी अपडेट आता है तो सबसे पहले इस चैनल के द्वारा आप लोगों तक बता दिया जाएगा। तो चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में न्यू अपडेट के साथ, तब तक के लिए।